नमस्कार बच्छों, मैं हिंदी अध्यापिका शेक रजिया बेगम जड़पी हिच्चेस चिंतकानी पाड़ साला खमन जिले में काम कर रही हूं आज मैं नवी कक्षा के छात्रों को दस्मा पाठ अमरवाने पढ़ाने जा रही हूं पाठ को दियान से सुनिये और मुख्याम्ष को अपने नोट्स में नोट कीजिये पिल्ललू पाठन लोकी वेल्ले मुंदू मीकु कुंदरू प्रमुख विक्तुलू छेप्पिना मंची माटलूनू छूपिस्तानू छूड़न्डी महात्मा गांधी वेक्ती की पहचान उसके कपडों से नहीं आपितु उसके चरित्र से आंकी जाती है स्वामी विवेकानन्द उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्षिना प्राप्त हो जाए सपने वो नहीं है जो आप नेंद में देखे सपने वो है जो आपको नेंद ही नहीं आने दे ए महान लोग अब इस दुन्या में नहीं रहे फिर भी हमारे दिलों में इनकी बाते जीवित है अमर है इन्हें हम हमेशा याद करेंगे क्योंकि ये बाते हमें जिन्दगी में आगे बढ़ने की प्रेरणा देते हैं एहैं अमर्वानी अमरका अर्द होता है जिसका मरन नहों वानी यानी बाते अंटे मरणम लेनी माटलू पिल्ललू गांदीजी स्वामी विवेकानन अब्दुल कलाम वीरू मन मज्यलो लेकपोईन पड़की वारू छेप्पी नटवंटी मंची माटलू मनक्कु यपपड़की गुर्थ्टुंडी पोताई पिल्ललू इपड मेकु कोन्नी चित्रालू चूपिस्तानू वाल्लू यवरो गुर्थ्टु पट्टे प्रहेत्नां चेएंडी सारे न? वच्चों मै तुम्हे एक कुछ लोगूंके चित्र दिखाती हूँ देखिए ये का उन है? तुलसीदास, सूर्दास, रहीम ये हमारे प्राचीत कभी है सूर्दास और तुलसीदास हिंदी साहित्य के सूर्य और चेंद्र माने जाते हैं ऐसे ही कुछ और कभी हैं हिंदी साहित्य के इतिहास में बड़े गवरों के साथ इनका नाम लिया जाता है वो कौन है? ये जानने के लिए हम पाट की ओर चलते हैं बच्चों पाट के चित्र को देखो अब हम इस चित्र के बारे में चर्चा करेंगे चित्र को ध्यान से देखो बोम्मलो एंकन पड़तों दी बम्मलो रेंट चेतलू दारानी पटट कोनी उन्नाई चेतल तो एंचेस तुन्नारू चेतल तो दारानी तेमपी मूड़ेस तुन्नारू कदा? बच्चों अपनी पाट्य कुस्तक में इस चित्र को देखो चित्र के नीचे कुछ प्रश्ण भी है उन्हे देखो पहला प्रश्ण चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? चित्र में दो हात है अपने मुठियों से धागे को पकड़े हुए है दूसरा प्रश्ण यहां हातों से क्या किया जा रहा है? यहां हातों से धागे को तोड़ा जा रहा है तिसरा प्रश्ण जीवन में दोस्ती का क्या महत्व है? जीवन में दोस्ती का बड़ा महत्व है दोस्ती निस्वार्थ भावना से की जाती है सच्छी दोस्ती हमेशा त्याग भावना से ही होती है छित्र में एक दोहा भी दिया गया है पढ़िए रहिमन्थागा प्रेम का मत तोडो छटकाई तूटे से फिरना जुरै जुरै गाट पर जाई इस दोहे में रहिम बता रहे है कि प्रेम का थागा बहुत नाजुक होता है इसे जोर से मत खिंचो तूट जाता है तूटे हुए थागे को जोड़ा नहीं जाता अगर जोडना है तो गाट डालना पड़ता है इसी तरह मानुव संबंध भी बहुत नाजुक होते हैं। इन्हे प्यार से और स्नेह से निभाना पड़ता हैं। पिल्ललू कवे रहीम इविधंगा चिप्तुन्नार। प्रेमा लेधा स्नेहम अने दारम चाला सुन्नी तमयन दी। दीनिनी गट्टिका लागिते तेगिप्पूतुंदी तेगिन दारानी मल्ली एपटिलागा मामुलक चये गरमा वकवेला दानिनी एपटलागा मामुलक चयेयाल अंटे मुडिवेयाल सिवस्थुंदी। खदा, मानव सम्मंधल कुड अन्ती, इवी सुन्नित मैनवी, वीटिनी प्रेमतो, स्नेहंतो, निल्पुको वाले, अन्ते कानी तिम्पुको कूडदू, अन्तिके मन पेर्दवाल्लू, तेगे दाका लागुद्धू अन्तारू, निजमे कदा? पाटका उद्धेश, नीती दोहों का संकलन, वा पठन कर, नैतिक भावनावों से, जीवन मुल्यों का विकास करना, अन्ते, नीती पध्यालनु चदिवी, नैतिक भावालतो, जीवितपु विल्वलनु, विकसिम्पजेडं, इपाठम्यों का मुख्य उद्धेश्यं। कवि परिछे, कबीर दास, ज्ञानमार्गीर शाखा के प्रतिनिधी कवी है, माना जाता है कि इनका जन्म सन 1398 में हुआ था, कबीर की वानी का संग्रह बिजक है, इसके तीन भाग है, साखी, सबद और रमेने, इनकी भाषा सदुक्डी है, इनकी रचनाएं मानवता पर बल देती है, इनका निधन सन 1528 में हुआ। कबीर के पारे में कुछ अतिरिक्त जानकारी। कबीर जन्म संबंध कई मतबेद है, फिर भी माना जाता है कि उनका जन्म सन 1398 में काशी के लहर तारा नामक गाउं में एक जुलाहा परिवार में हुआ था, अवर उनका पालन पोशन नेरू और नेमाने की जो मुसल्मान थे। कबीर दास पड़े लिखे नहीं थे, फिर भी अपने जीवन के अनभवों को कल्पना शिक्ती के बल पर पूरे दुनिया को ज्ञान दिया, उनसे कही गई वानी को उनके शिष्ष लिपिबद किया। कई जगह ब्रह्मन पर जाते थे। इसलिए उन्हें कई भाषावों जैसे ब्रज, अवधी, पंजाबी, राजस्तानी आदी भाषावों का ज्ञान होता था। अपने विचार व्यक्त करने के लिए वे स्तानी भाषा को इस्तेमाल करते थे। इसलिए कबीर्दास की की भाषा को सधुकडी भी कहा जाता है। कबीर्दास हिंदी साहित्य के महान कवी ही नहीं बलकी समाज सुधारग भी थे। उन दिनों समाज में प्रचिलित जाति गद भेदभाव उन्चुनेच आदी बिरा बुराईयों को दूर करने की खोशिश की। इनकी मुरुत्यू सन पंद्रासव अठाईज को काशी के मगहर में वाथा। कबीर्दास पुट्टुकक गुरिंची अनेका अभिप्राय वेधालु उन्न पड़की अयना पदमूडुंदल तुम्भाई इंदिलो काशीलोनी लहेक्तारा अने उरिलो पका पदमशालील कुटुममलो जन्मिंचारानी चेप्पु कुन्टारु। अयते नीरु नीमा अने मुस्लिम दमपतलु इतन्नी पेंचारु। कबीर्द निरक्षे रास्तिडु अयन पड़की तनी वेक्का जीवित अनुभवालनु कल्पनार शिक्तितो जोडिंची प्रपँचानिकी ज्यानानी अंदिंचारु। अतनु चेप्पिन माटलनु अतनी शिष्षिलु पध्यालुगा रास्यारु। कबीर केवलं कबी मात्रमे कादु। संख संस्कर्त कोडा। आ रोजिलुलो उन्ना मूड नम्मकालनु पोकुट्टे प्रयत्नम चेस्यारु। चिवरकु पधिहनोंदला इरवय यम्दव समच्रम लो काश्री लोनी मगहर अने प्राम्तनलो कन्नमोस्यारु। आज हम कबीर के दोहों को समजने का प्रयत्न करेंगे। दोहां क्या होता है। असलु दोहां अंटे येमटो इप्रमनम तिल्सकुन्दाम। दोहां मात्रिक्चेंद है। यह दोपंक्तियों में होता है। इसमें चार चरण माने जाते है। दोहां ने मात्रिक्चेंद अने आंटारू। इदी रेंडु लैनलो उन्टुंदी, इन्दिलो नालुगु चरणालु उन्टाई। उदाहनुग दीसकुन्दाटले ते, दुख्यमे सुमीरन सब्ड करे। इदी वक्का चरणमू लेदा पादमू आण्टारू। सुख्यमे करे न कोई, इदी रेंड़वचरणम। जो सुख्यमे सुमीरन करे, इदी मूडवचरणम। दुख काहेको होई, इदी नालगुवचरणम। इविदंगा मनकी दोहालो नालगुचरणालू उन्टाई। पहला अवर तीसरा चरणमे, तेरा मात्रायें होती है। मोदटी मरियू, मूडवचरणमलो, पदमूड मात्रालू उन्टाई। अदे विदंगा, दूसरे अवर चोथे चरणमे, ग्यारा मात्रायें होती है। रेंडोदी मरियू, नालगुचरणमलो, पदकुण्डू मात्रालू उन्टाई। इसके हर पंक्ती मे, 24 मात्रायें होती है। प्रति लैनलो, मोत्तम कलसी, 24 मात्रायें लो उन्टाई। पहले और, दूसरे पंक्ती के अन्तिमे, एक गुरू और, एक लगू का होना आवश्यक्य। प्रति लैनू चिवरलो, वक गुरू, मर्यू, वक लगू उन्टाई। इटवंटे वाटनी, दोहालू अँजे पेसे आन्तामों, कबीरू, उक प्रसिद्धी, चेंदे नेटवंटे दोहाकार। अब हम कबीर के दोहों को सीखने का प्रयास करेंगे। दुख में सुमिरन सब करें, सुख में करें ना कोई, जो सुख में सुमिरन करें, दुख का हे कोई कबीरू, दुख का हे कोई पिल्लेलू, मीर कोड़ा पाड़न्डी? दुख में सुमिरन सब करें, सुख में करें ना कोई, जो सुख में सुमिरन करें, दुख का हे कोई कबीरू, दुख का हे कोई Very good, बहुत बड़िया प्रयास, इसी तरह दोहों को सीखने का प्रयत्न करो सुनो बच्छों, कबीर कहते हैं कि दुख के समय सब लोग भगवान को याद करते हैं, लेकिन सुख के दिनों में कोई याद नहीं करते अगर हम लोग सुख के समय भी भगवान को याद करें, तो दुख कैसे हो सकता हैं, इसलिए हमेशा भगवान को याद करना चाहिए इपद्यमय को भावाम एनटाँटे पिलललू, अन्दरु दुखbabल मात्र में भगवंत्योंने उड़त तेच्च कुण्टा रु कानी सुखउंगा वुन्नप्डू, यवरू कुडँ भगवंत्योंने तला चरु मनं सुखंगा उन्नपड कूड भगवंतुन्ने स्मरिंचुनट लेते दुखं यंदुकु कलुगुतुन्दी अंधुकनी एल्लपडु भगवंतुन्ने ध्यानिस्तु उन्डाली अनि ये पध्यम्योक का भावं। आप दूसरा दोहा और उसका भाव को समझने का प्रयास करेंगे। दीरे दीरे रे मना दीरे सब कुछ होई। कभीर कहते हैं कि सारे काम दीरे दीरे निश्चित समय पर होते हैं। शेग्रता दिखाने से कोई काम नहीं होता। माली सींचे सवघडा रुत आये फल होई। फल जल्दी पाने की आशा से माली सवघडे पानी से पेड सींचिता है तो भी उस समय पेड से कोई फल नहीं मिलता। मौसम आने परही पेड से फल निकलता है। इसी तरह जल्द बाज करने से कोई काम नहीं बनता। पिल्ललू इदोहालो कबीर एमंटुना रंटे पनुलनी नेम्मदिगा सरेयन समयम लोने जरुगताई। तोंदर गुणं चूपिंचननंता मात्रान एपनी जरुगतु। एविधंगा नंटे चेट्टुन उन्डी पन्लु तोंदर गा पोंदालनी तोटमाली वकेसारी वंद कुणडल नील्लु पोसिना, आ समयमलो चेट्टुन उन्डी पन्लु वस्ताया रावू। दुतू उच्चिन अप्डु मात्रमे चेट्लकु पन्लु कास्तायी। अदे विधंगा तोंदर पाटु वलना पन्लु जरगवू। अनी इपध्यम यक्का भावं। इक्कड मनम नेर्चुको अवलसिने विष्यमेंटांटे, देनिकैना तोंदर पाटु तनम तगदू, सहन गुणडमा नेदी कलिगें उन्डाली। बच्चों, अब कभीर के तीसरे देवहोत्कू, पढ़ेंगे अवर सम्झेंगे। ठीक है। साई इतना देजे, जा में कुटंब समाए, मैं भी भूका ना रहूं, साधु न भूका जाए कभीरा, साधु न भूका जाए। साई इतना देजे, जा में कुटंब समाए, मैं भी भूका ना रहूं, साधु न भूका जाए कभीरा, साधु न भूका जाए। साई इतना देजे, जा में कुटंब समाए, इस दोहे में कभीर भगवान से इस तरह प्राधना करते हैं कि हे भगवान, कुरुपा करके मुझे इतना ही संपत्ती दीजिये। जिससे मैं अपने परिवार्ग का पोशन कर सकूँ। मैं भी भूका ना रहूं, साधु न भूका जाए। मेरी भूक भी मिट जाए, और मेरे घर आए, साधु लोगों की भूक मैं मिटा सकूँ। अधात, जो मेरे घर आता है, वह भूका पेट न जाए। इदो हालो, कबीर भगवंत्रुन्नी, इविधंगा प्राद्धिस्तुन्नादु। ओ परमात्मा, दैचेसी, नेनु ना कुटुम्बान्नी, पोशनिंचु को गलिगे टन्ता, संपदनु नाकु प्रसादिंचु। मरियू, ना आकलेनी तीर्च गलिगेटन्त, तरवाता, ना इन्टिकी वोच्छिना, साधूल योक्का आकलेनी तीर्च गलिगेटन्त संपदनी, वो। इन्तकंटे युक्कुवयेमी आसिन्चनू, अनी पध्यम्योक्का भावं। चूसेर पिल्ललू, मनिशिकी आसे अनेदी, यंतवरकु अउसरमू, अन्तवरके उंडाली। अत्यासवलना, अनेक नस्टालू, जर्गुताई। ये दो हें, हम किस तरह रहना है, यह बात हमें सिखाते हैं। पाट में आये हुए नये शब्दों के अर्ध, अब हम जानेंगे। सुमिरन, ज्यापकम्तिच कुनुटा, to remember, काहे, यंदुकू, वय, होई, संभविन्चुटा, to happen, धीरे, मेल्लगा, स्लोली, मना, मनसु, हाट, माली, तोटमाली, गाडिनर, सीन्चे, नीरु पेट्टुटा, to irrigate, घडा, कुंडा, पाट, साई, भगमंतुडू, गाड, भूका, आकलितो, उन्नवाडू, हंग्री मैन। भाषा की बात, पाट में आये हुए कुछ व्याकड अम्शों को अभम जानेंगे। धीरे शब्द का विलोम शब्द क्या है। धीरे शब्द का विलोम शब्द शीग्र। माली शब्द का लिंग पहचानो। माली शब्द का स्रीलिंग शब्द है माली नी। धोहा का वचन बदलो। धोहा का वचन बदलने से दोहे होता है। धोहा एक वचन रूप है और दोहे बहुचन है। वे सब धीरे धीरे चल रहे है। इस पाक्य में क्रिया विशशन शब्द पहचानिये। इस वाक्य में क्रिया विशशन शब्द है धीरे धीरे। दुख में सुमिरन सब करे। रेखांकित शब्द का तच्छम शब्द पहचानिये। इसमें सुमिरन के नीचे रेखांकित किया हुआ है। सुमिरन तद्भव शब्द है। इसका तच्छम शब्द है स्मरन। रुतू शब्द का अर्ध क्या है। रुतू शब्द का अर्ध है मौसम। सव घड़ा समास पहचानिये। सव घड़ा द्विग समास है। भिवेक्ति और सुरुजरात्मकता के अंतरगत यहाँ एक प्रश्ण दिया जा रहा है। इसे ध्यान से पढ़कर अपने शब्दों में लिखो। प्रश्ण यहाँ कुछ नेती संबंधी नारे लिखिये। बच्छों, आशा करती हूँ कि आपको यहाँ पाट अच्छी तरह से समद में आए। अगले सत्र में कभी वुरुंद जी के बारे में जानेंगे। धन्यवाद यहाँ झाल